हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग Current Electricity का लेक्चर नंबर टू स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें कि कुछ इंपॉर्टेंट रिलेशंस आज हम लोग पढ़ेंगे बच्चों। Relation between current and drift velocity और एक होगा relation between drift velocity and relaxation time. ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशन है, क्योंकि आगे के जो भी लेक्चर्स हम लोग पढ़ेंगे उसके अंदर ये दोनों जो भी डेराइव करके फॉर्मूलेज लाएंगे, सारे पैरामीटर्स और क्वांटिटीज में ये घुसते जाएगा घुसते जाएगा घुसते जाएगा और फॉर्मूलेज को कॉम्प्लिकेट करते जाता है। तो सबसे पहले जड़ को ठीक कर लेते हैं, ताकि जो है कॉम्प्लिकेशन जब आए तो हमें आराम से समझ में आए कि भाई हो क्या रहा है एक्चुअली, ठीक है। तो जितने भी फॉर्मूलेज हम लोग एक तो डिराइव करके लाएंगे, चाहे वो कितना भी कॉम्प्लिकेटेड हो, किसी भी तरह से हो, टेंशन बिल्कुल भी लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि सारे फॉर्मूलेज का कुछ ना कुछ ट्रिक है जिससे हमें परमानेंट जो है याद रह सके, ठीक है। तो दो जगह पर हिट करना है बच्चों, एक है बोर्ड्स और दूसरा है कॉम्पिटिशन। बोर्ड्स में ये दोनों रिलेशन जो आज डेराइव करेंगे ना, वो डेरिवेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फ्रीक्वेंटली पूछा जाता है। कंपटीशन में आप मैकेनिज्म याद रखिए और जो फॉर्मूलेस डेराइव होकर के आए वो रिजल्ट, और उस पर जैसे कैसे हम लोग न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो हर तरफ से परिपूर्ण होना है, <laughs> ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले क्या शुरू करें, एक डेरिवेशन क्या है, मैकेनिज्म समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट। रिलेशन बिटवीन क्या है, drift velocity and relaxation time. Drift velocity को वी डी से डिनोट करते हैं, वी डी सफिक्स लगाते हैं डी तो वो ड्रिफ्ट हो गया, ठीक है, एंड वेलोसिटी। एक है Relaxation Time, उसको टाउ से डिनोट करते हैं, जैसे कि टॉर्क को टाउ से डिनोट करते हैं, बिल्कुल उसी तरह से। तो इन दोनों के बीच में रिलेशन क्या होता है, कैसे इसको समझेंगे वो देखिए जरा। एक है क्या, कोई कंडक्टर हमारे पास है, क्या है ये भाई, कंडक्टर। तो देखें कि अगर कंडक्टर के अक्रॉस कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड एक्सटर्नली नहीं लगाया गया है, यानी in the absence of external electric field, तो कंडक्टर के अंदर हमको पता है कि बहुत सारे मात्रा में फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो उसका जो है ना हमें देखना है कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स करता क्या है, क्या चुपचाप बैठा हुआ रहता है या चलते भी रहता है, वो मैकेनिज्म समझना है। दूसरा, यही कंडक्टर के क्रॉस क्या करेंगे हम, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड लगा देंगे सेकेंड पार्ट में, देखो जरा, ठीक, in the presence of external electric field, तब देखें कि वो इलेक्ट्रॉन क्या क्या करता है। बस इतना ही समझना है, जैसे ही सब समझ गए अपने आप सारा पैरामीटर्स हमें समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं एक एक करके। सबसे पहले सिंस ये है कंडक्टर, कंडक्टर के अंदर हमें पता है कि मान लो कोई एटम अगर है, ठीक, तो उस एटम से क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलता है और निकला हुआ ही ऑलरेडी रहता है, जिसको हम लोग कहते हैं क्या है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। क्या कहते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स। और पता है कि कोई भी एटम से अगर इलेक्ट्रॉन बाहर निकला है तो भैया यहां पर बचेगा क्या, ये बच जाएगा क्या, बन क्या जाएगा, पॉजिटिव आयन बनेगा, और इधर क्या है भाई, इलेक्ट्रॉन्स, यानी कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स इधर और ये हो गया पॉजिटिव आयंस। सिंस हमको आज पता है आज के डेट में कि कंडक्टर में जो करंट फ्लो करता है, the rate of flow of क्या है, चार्ज। कौन है चार्ज जो कि कैरी करता है, जिसके लिए करंट, मतलब करंट के लिए वो रिस्पॉन्सिबल है, कौन है वो? वो है फ्री इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, वही फ्लो करता है जिसके वजह से हम लोग बोलते हैं करंट फ्लो कर रहा है कंडक्टर में। तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स का एक दूसरा नाम भी होता है, उसको बोलते हैं कंडक्शन इलेक्ट्रॉन्स। क्यों conduction electrons? Because it is responsible for the conduction of electricity, ठीक है। तो एक एक करके पॉइंट वाइज जो है ना मैं यहां पर कुछ लिखाते जाऊंगा ऐसे, ठीक। तो free electrons, free electrons are are also called, क्या बोलते हैं, conduction electrons. Free electrons are also called conduction electrons. कभी भी रीजन पूछेगा तो खटाक से लिख देना है अपने से, because it is responsible for the conduction of electricity, ठीक। अब देखते हैं, जैसा ही एटम से इलेक्ट्रॉन निकला वो बन गया पॉजिटिव आयन। तो इलेक्ट्रॉन का जो मास है उसके कंपैरिजन में जो पॉजिटिव आयन बना हुआ है यहां पर, इसका मास क्या होगा, बहुत ज्यादा, क्योंकि भाई पॉजिटिव आयन में क्या है, न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन्स होता है, न्यूट्रॉन्स होता है, तो सारे का मास जुड़ गया। अच्छा, एक इलेक्ट्रॉन निकला है तो इसके अंदर भैया और भी तो इलेक्ट्रॉन्स है ऑर्बिट में, तो सारे का अगर देखोगे जो पॉजिटिव है ना आयंस जो बचा हुआ है मेरे पास, वो क्या है, बहुत ज़्यादा हैवी होगा in comparison to free electrons. इसीलिए हम लोग बोलते क्या है कि सिंस फ्री इलेक्ट्रॉन्स करोड़ों मात्रा में, इसका मतलब करोड़ों मात्रा में है, ये पॉजिटिव हैवी आयंस भी होगा। तो कलेक्टिवली जितने भी पॉजिटिव हैवी आयंस मेरे कंडक्टर में हैं सबको हम लोग बोलते हैं क्या, एक वर्ड बोलते हैं उसको बोलते हैं लैटिस। केमिस्ट्री में जरूर सुने होंगे सॉलिड स्टेट में ना, लैटिस बोला जाता है उसको। तब बोलेंगे क्या, अब देखो क्या है, सिंस कोई इलेक्ट्रिक फील्ड लगा हुआ नहीं है एक्सटर्नली, हमें पता है कि थोड़ा तो आइडिया पता चलता है कि सिंस इसके अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स है बच्चों, यानी कि फ्री इलेक्ट्रॉन्स इलेक्ट्रॉन्स इलेक्ट्रॉन्स, अगर जैसी एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड लगाते यानी कि इधर प्लस इधर माइनस, तो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा हो जाता थोड़ा देर के लिए प्लस माइनस ऐसे। तो सोचो इस ये इलेक्ट्रिक फील्ड करता क्या, सारे इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव है, ये पॉजिटिव पकड़ के उसको खींचता इधर और ये नेगेटिव उसको धक्का देता, यानी कि फाइनली इलेक्ट्रॉन देखे तो इस साइड घसकने लगता। लेकिन कब, जब एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड रहता तो, लेकिन एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है ही नहीं तो बताओ कि इलेक्ट्रॉन्स क्या यहां पर कर रहा है, है ना, चुपचाप बैठा हुआ है कि भजन कीर्तन कर रहा है। <laughs> इलेक्ट्रॉन्स का मोशन हमें समझना है। तो देखो होता क्या है, हम लोग पिछला लेक्चर में पढ़े थे कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और इलेक्ट्रोडायनेमिक्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स चैप्टर वन टू और आज Current Electricity जो पढ़ रही है इलेक्ट्रोडायनेमिक्स। डायनेमिक्स मतलब होता है कि मोशन कुछ ना कुछ है, ठीक। तो क्या इलेक्ट्रोस्टैटिक्स जो बोलते हैं एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड कुछ लगा हुआ नहीं है, तो क्या सच में इलेक्ट्रॉन सब रेस्ट में रहता है क्या? रहता है क्या? <laughs> नहीं रहता है बच्चों। <laughs> क्या है, स्टैटिक बोलते हैं, लगता है जैसे वो स्टैटिक मतलब चार्जेस आर एट रेस्ट, गलत है।
रियलिटी में अंदर कुछ और है कि ऑल द इलेक्ट्रॉन्स जो है ना वो कंटिन्यूअसली मूव करते रहता है और बहुत ही खतरनाक स्पीड से मूव करता है और रैंडम डायरेक्शन में मूव करता है, ऐसे धड़ाक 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 मूव कर रहा है, जिधर मन तिधर। करोड़ों इलेक्ट्रॉन, सोचो जरा सा, कुछ ही इतने वॉल्यूम ऑफ कंडक्टर हमने ले लिया, जिधर मन तिधर धड़ाम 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 कर रहा है। सवाल है कि क्यों मूव करता है? तो कोई तार आप ले लो, तो कोई भी तार हम लेकर के आए, कोई अभी बैटरी वैटरी कुछ कनेक्ट किए नहीं, बस ऐसी तार जो है ना एक है मेरे पास, तो भाई रूम टेम्परेचर पर ही है। रूम टेम्परेचर क्या है? जनरली हम लोग लेते हैं 27 डिग्री सेंटीग्रेड, 25, 26 जो समझना है, तो 27 डिग्री सेंटीग्रेड हम स्टैंडर्ड ले लिए। तो बोलते हैं रूम टेम्परेचर पर ही कंडक्टर के अंदर जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है उतना वो थर्मल एनर्जी गेन कर लेता है, यानी हीट एनर्जी एक्सटर्नली जो हुआ उसे वो गेन कर लेता है, जिसके वजह से क्या है ना वो मोशन में काइनेटिक एनर्जी वो गेन करता है, जिसके वजह धड़ाम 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 भागता है। ठीक है, तो बोलेंगे सबसे पहले क्या है कि भैया एक एक करके समझते जाते हैं। रूम टेम्परेचर हम लोग लेते क्या है, 27 डिग्री सेंटीग्रेड, 27 डिग्री सेंटीग्रेड। तो at room temperature each free electrons gains some thermal energy, वो गेन करता है हीट एनर्जी, जिसके वजह से क्या है उसके पास काइनेटिक एनर्जी आता है, और काइनेटिक एनर्जी आता है तो मोशन स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, तो कोई बाहर से ऐसा कुछ है नहीं कि सबको पकड़ करके एक डायरेक्शन में खींचे, इसीलिए भैया जिधर मन तिधर है ना, हीट गर्मी लगा अकबकाना चालू किया, भैया जिधर मन तिधर भागना चालू करता है। ठीक, तो हम लोग लिखते चले जाइए एक एक पॉइंट। ठीक, चौथा पॉइंट लिखते हैं क्या कि at room temperature, at room temperature all electrons gains a thermal energy due to which it starts moving in a कैसा random direction in a zigzag path with a velocity, with a very high velocity। क्या बोलेंगे, with a very high velocity, high velocity, ठीक है, known as thermal velocity, known as क्या बोलते हैं इसको, thermal velocity, thermal velocity, thermal velocity. अब देखो जो भी इलेक्ट्रॉन्स जैसे है, कोई भी इलेक्ट्रॉन्स को अगर ले लेते हैं, ठीक, तो ये किधर है, जैसे गया इधर वेलोसिटी गेन किया, थर्मल वेलोसिटी, इसको डिनोट you से करते हैं बच्चों, ये you gain किया काइनेटिक एनर्जी से मारा धड़ाक से, ठीक। लेकिन क्या जैसे ये घसका ना तो भैया वहां पर पूरा खाली, ऐसा कोई जगह नहीं है कि भाई कोई है ही नहीं, एक ही इलेक्ट्रॉन है, वाह वो काइनेटिक एनर्जी जैसे गेन किया है ना एनर्जी, मारा धड़ाक से तो स्ट्रेट लाइन में चलते ही चला गया। नहीं, करोड़ों इलेक्ट्रॉन से ही उसके अंदर प्रेजेंट है और करोड़ों पॉजिटिव हैवी आयंस भी है। तो सोचो जैसे वो घसकेगा क्या करेगा, मारेगा धड़ाक से तो कोलाइड करेगा इलेक्ट्रॉन से। अब सोचो मान लो कोई ऐसे घसका, वहां एक इलेक्ट्रॉन मिला, मारा धड़ाक से कोलाइड करके वो किधर फेंकाएगा उसका कोई डायरेक्शन फिक्स नहीं है। मान लो मारा इधर फेंका गया, फिर जैसे ही उधर घसका, लो भैया वहां कोई पॉजिटिव हैवी आया ना, मारा उसको धक्का इधर फेंका गया, यानी कि किधर फेंकाएगा, it has no fixed direction. तो हम लोग बोलते हैं क्या, मूव किधर करेगा, रैंडम डायरेक्शन में मूव करता है। क्यों रैंडम डायरेक्शन में मूव करता है, रीजन अगर होगा तो क्या लिखेंगे, ड्यू टू क्या लिखोगे बच्चों? रैंडम डायरेक्शन मूव करा। क्यों? क्योंकि because electrons continuously collides with the other electrons and the positive heavy ions present inside the क्या है कंडक्टर, जिसके वजह से क्या है रैंडम डायरेक्शन में मूव करता है। और जैसे इधर मूव किया धड़ाक से, फिर टकराया, टकराया तो इधर फेंका गया, फिर यहाँ टकराया तो इधर फेंका गया, फिर टकराया तो इधर फेंका गया, मतलब जिधर मन तिधर, ठीक है। और जिस वेलोसिटी से मूव करता है उसको बोलते हैं थर्मल वेलोसिटी। तो बच्चों देखो, एक तो ये जो थर्मल वेलोसिटी होता है, थर्मल वेलोसिटी, ठीक है, इज डिनोटेड बाय यू। क्या चीज से डिनोट करते हैं? डिनोटेड बाय यू, और इस पर ऐसे लगा दिया वेक्टर क्योंकि उसका कोई ना कोई रैंडम डायरेक्शन है तो है, ठीक। और and it is of, it is of the order of, order of कितना होता है पता है? बहुत हाई ऑर्डर का होता है, ten to the power five metre per second का होता है। सोच लो जरा, ten to the power five मतलब समझ में आ रहा है, एक दो तीन चार पांच, भाई साहब कितना है ये, एक लाख मीटर पर सेकंड से, सोचो इतना स्पीड से जो है वो मूव करता है। क्यों इतना ज़्यादा स्पीड होता है थर्मल एनर्जी गेन करने के बाद? क्योंकि सोचो ना बच्चों, हम लोग इतना बड़ा शरीर है, सत्तर के जी मेरा वजन है, <laughs> ठीक है, और हमको जैसे गर्मी अगर लगे, अरे यार फैन चलाओ यार, है ना, अगर मान लो लाइट चला गया तो पंखा लेकर के होंकना चालू, यानी अकबकाना चालू हो जाते, बाप रे गर्मी लग रहा है जून के महीने में। इलेक्ट्रॉन क्या है, ten to power minus thirty one K G order का है, एकदम इतना छोटा, उसको अगर गर्मी लगेगा इसी रूम टेम्परेचर तो वो कितना स्पीड से अकबकाएगा, <laughs> ठीक, इसीलिए वो मूव करता है इतना वेरी हाई स्पीड से, ठीक, जिसको हम लोग थर्मल वेलोसिटी बोलते हैं। अब सिंस करोड़ों इलेक्ट्रॉन है, अब सब एनर्जी गेन किया, अब देखो करोड़ों आदमी है, हमको कितना गर्मी लगा, हम कितना कस के, मान लो लाइट कट गया तो हम पंखा होंक रहे, मेरा एक अलग स्पीड होगा, एक अलग लड़का है तो अलग स्पीड से, एक अलग लड़का है अलग स्पीड से, तो भैया सब जो इलेक्ट्रॉन्स है ना वो मूव करते हैं रैंडम वेलोसिटी, जो कि थर्मल वेलोसिटी बोल रहे हैं। सारे का थर्मल वेलोसिटी सोचो क्या होगा, सेम होगा क्या? नहीं, सबका अलग अलग होगा, लेकिन जो ऑर्डर है ना वो ऑर्डर है ten to the power five metre per second का। यानी कहने का मतलब क्या है, लिख लो इसको, जैसे ही जैसे स्क्रीन से इधर थोड़ा हट जाता हूँ तो आराम से वीडियो रोक कर करके जो है पॉइंट्स लिख लिया करो। देखो क्या कह रहा हूँ कि मान लो एक इलेक्ट्रॉन जैसे कंडक्टर है, ये ये मैकेनिज्म समझना जरूरी है। पहला इलेक्ट्रॉन है तो ये इधर मूव कर रहा है कितना से, अलग you one velocity से। ये एक इलेक्ट्रॉन है, ये इधर मूव कर रहा है अलग वेलोसिटी से, तो you to बोल देंगे। ये इलेक्ट्रॉन है, ये इधर मूव कर रहा है कितना से, अलग से, तो सब अलग अलग से चलता है। तो मान लो कि पहला जो है ना मूव कर रहा है one into ten to the power five metre per second, समझना क्या ऑर्डर का मतलब होता है ये। मान लो दूसरा टू पॉइंट जीरो थ्री ऐसा कुछ into ten to the power five metre per second. तीसरा अगर ले लिए मान लो कि कुछ भी मान लो three point zero three four five six into ten to the power five metre per second. तो ये देखो इसका मीनिंग होता है कि सारे का जो थर्मल वेलोसिटीज होगा उसका ऑर्डर क्या है पता है, टेन टू द पावर कितना है फाइव फाइव फाइव, साइंटिफिक नोटेशन में लिखा टू पॉइंट जीरो थ्री पॉइंट ऐसा। तो ये वैल्यूज अलग अलग है सबका, क्योंकि सबको अलग अलग तरह से गर्मी लग रहा है, इंसान सब अलग अलग ऐसे जो भी, हालांकि फ्री इलेक्ट्रॉन दिए, तो ऐसा हो गया, ठीक है। अच्छा अब हम देखते हैं क्या सिंस सबका अलग अलग है तो हम एक पॉइंट यहां पर लिख सकते हैं क्या कि all electrons, all electrons move, move with a, with a different, different thermal velocities, thermal velocity, thermal velocities, ठीक है। डिनोटेड बाय, कैसे डिनोट कर सकते हैं बच्चों, एक u1 ले लो, एक u2 ले लो, डॉट डॉट डॉट। मान लेते हैं कि n इलेक्ट्रॉन्स है तो कैपिटल N, कैपिटल N क्या है, n इलेक्ट्रॉन्स, तो ऐसे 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 ऐसे। लेकिन since all the electrons move in a random direction, random direction, तो हम करंट फ्लो देखो कैसे बोलते हैं, है ना, समझ लीजिएगा जरा, डायग्राम में बना रहा हूं कि एक कंडक्टर हमने लिया, एक कंडक्टर हमने लिया। करंट फ्लो किसको बोलते हैं कि भाई कोई भी क्रॉस सेक्शनल एरिया अगर आप ले रहे हो, ठीक है, तो करंट होता है rate of flow of charge through any cross sectional area. तो कोई भी क्रॉस सेक्शनल एरिया से कितना जो है ना टोटल चार्ज फ्लो कर रहा है, तो एरिया ले लिए, नेट फ्लो ऑफ चार्ज होना चाहिए, नेट फ्लो ऑफ चार्ज होना चाहिए ताकि हम कह सके देखो इतना चार्ज फ्लो किया। लेकिन सिंस हम जानते हैं कोई भी थोड़ा सा भी पर यूनिट वॉल्यूम अगर ले लो ना तो उसके अंदर करोड़ों इलेक्ट्रॉन्स है, और सिंस रैंडम डायरेक्शन में मूव कर रहा है तो सोच करके देखो बच्चों, क्या कोई कह सकता है कि भैया ये जो क्रॉस सेक्शनल एरिया आपने लिया है ना, इस क्रॉस सेक्शनल एरिया में इस जगह पर सारे इलेक्ट्रॉन्स ना इसी डायरेक्शन में मूव कर रहा है, कह सकता है क्या? नहीं, क्योंकि रैंडम डायरेक्शन है। तो देखो एजम्पशन हम लोग क्या लेते हैं कि लेट जो क्रॉस सेक्शनल एरिया लिए हैं उसी जगह पर due to random direction, random motion direction में क्या है कि अगर n नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मान लो लेफ्ट से राइट अगर क्रॉस कर रहा है इस क्रॉस सेक्शनल एरिया को, क्या कह रहा हूं कि अगर इस क्रॉस सेक्शनल एरिया को n इलेक्ट्रॉन्स मान लो कि n इलेक्ट्रॉन्स अगर इधर से पास कर रहा है तो इक्वल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो है बोलते हैं क्या राइट से लेफ्ट पास कर रहा होगा, क्योंकि करोड़ों खरबों इलेक्ट्रॉन्स है इसीलिए। Hence what is the net flow of charge through this cross sectional area. तो बोलेंगे भैया अगर चार्ज निकाला जाए नेट तो वो क्या हो जाएगा पता है, जितना इधर उतना इधर। जैसे एक इलेक्ट्रॉन पर समझिएगा, एक इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज होता है वो हम लोग क्या लिखते हैं, वन टाइम्स ई, ई क्या है 1.6 point six into ten to power minus nineteen coulomb, एक इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज होता है। तो एक इलेक्ट्रॉन है तो उस पर चार्ज वन ई, हम बोल रहे हैं एन इलेक्ट्रॉन पर चार्ज कितना होगा तो एन ई बोल देंगे। इसीलिए लिखे कि लेट टोटल चार्ज जो है एन ई इधर तो टोटल चार्ज एन इधर। Since through any cross sectional area the number of electrons flowing per second, current किसको बोलते हैं बच्चों, rate of flow of charge. The number of electrons flowing per second through any cross sectional area from left to right is nearly equal to the number of electrons flowing per second from right to left, जिसके वजह से क्या होता है net flow of charge through that cross sectional area at any instant of time क्या हो जाएगा, जीरो। अब जब नेट फ्लो ऑफ चार्ज ही खत्म हो गया तो करंट क्या लिखोगे, कितना नेट ऑफ चार्ज फ्लो किया, यही जीरो है तो जीरो बटे टी, क्या हो जाएगा स्वाहा, यानी कि no current will flow through any cross sectional area at any instant of time, conductor में कहीं भी ले लो, यही चीज है। सिंस इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है रैंडम डायरेक्शन में, सोचो जरा, चार्ज ऐसा नहीं कि रेस्ट में है, यही इलेक्ट्रोस्टैटिक है एक तरह समझो, चार्जेस बोलते हैं रेस्ट में नहीं, रैंडम मोशन में वो मूव कर रहा है बहुत खतरनाक स्पीड से, लेकिन सिंस एक डायरेक्शन में नहीं मूव कर रहा ना, जिसके वजह से नेट चार्ज फ्लो जो है ना किसी भी क्रॉस सेक्शनल एरिया से जीरो हो जा रहा है, तो हम लोग बोलते हैं करंट फ्लो ही जीरो, बोलते हैं चार्जेस भैया क्या चीज में है, रेस्ट में है, ठीक। तो एक चीज यहां देखो क्या बोलेंगे बच्चों कि एक तो यहां पर ये कह सकते हो, क्या कह सकते हैं, कौन सा पॉइंट था हमारा, सिक्स के बाद क्या है सेवन नंबर, ठीक है, कि द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, या डायरेक्ट लिखो, ये लाइन अब समझ में आ ही गया है, तो बोलेंगे देयरफॉर क्या लिख सकते हैं कि net flow of charge, net flow of charge through any cross sectional area, through any cross sectional, through any cross sectional area, cross sectional area, ठीक है, per second, net flow of charge through any cross sectional area per second at any point inside the conductor, at any point inside the conductor, conductor will be क्या हो जाएगा बच्चों, जीरो। किसी भी पॉइंट पर क्रॉस सेक्शनल एरिया ले लो, यहां ले लो, चाहे यहां ले लो, चाहे यहां ले लो, किसी भी पॉइंट पर कंडक्टर मिलोगे नेट फ्लो ऑफ चार्ज क्या है, जीरो। तो यानी कि क्यू नेट ही जब जीरो हो गया तो देयरफॉर करंट होता क्या है, कितना नेट फ्लो ऑफ चार्ज हुआ है through any cross sectional area per unit time, zero बटे टी इक्वल टू जीरो, यानी कि करंट फ्लो कितना हो गया, जीरो। कितना हो गया बच्चों, करंट इक्वल टू जीरो। एक तो ये समझ में आ गया। अच्छा, ये जो हम लोग बोले कि एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हमारे पास है, किसी का you one, किसी का you to, किसी का you three, ऐसे कर करके एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है और सारे का अलग अलग है, डायरेक्शन भी एसोसिएटेड है। सो what is, what is हटाओ यार, पहले कुछ दुनिया में प्रैक्टिकल देखे तब मैं लिखूंगा। बच्चों मान लो कि जैसे 50 लाख बच्चे जो है ना इस बार Class 12 का बोर्ड एग्जाम दिए। अब 50 लाख बच्चे बोर्ड एग्जाम दिए, जब रिजल्ट घोषित होता है जिस दिन, तो पेपर में या न्यूज़ में क्या सुनते हो आप लोग, सोचो जरा, टेंथ का एग्जाम दिया होगा, क्या सुने होंगे, सतासी परसेंट या 95% लड़कियों ने बाजी मारी, या 95% लड़कियां जो है पास कर गई, 5% फेल, या लड़के 87%, अक्सर लड़का का रिजल्ट थोड़ा कम आता है ना बोर्ड का, तो आ, मेरे, मेरे को कुछ मत बोलना बच्चों, जो रिजल्ट है न्यूज़ में पढ़ा वो बताता हूँ। 87% लड़के जो है पास किए, इतना परसेंट फेल। ये जो बोलते हैं इतना परसेंट पास किए, भैया 50 लाख लड़का लड़की लोग, जरा सोचो, अब इतना जो बोलते हैं ना कि इतना लड़का लड़की लोग है, इतने लार्ज अमाउंट में है कि जब रिजल्ट घोषित होता है ना तो सारे का नाम नहीं लिखते हैं पचास लाख का पेपर में <laughs> क्योंकि सबका अलग अलग नंबर आया आउट ऑफ 500। तो हम लोग क्या करते हैं, एवरेज का कॉन्सेप्ट निकालते हैं। क्या निकालते हैं, एवरेज का, कि टोटल कितना लड़का है उसमें से टोटल पास कितना किया। देख लो टोटल कितना लड़का है नीचे लिख दिया, उसमें टोटल कितना पास किया, भैया टोटल टोटल तो निकलेगा एवरेज कितना पास किया। फिर टोटल कितना लड़का उसमें फेल कितना किया था, एवरेज निकलेगा कितना फेल किया। यानी जब बहुत लार्ज क्वांटिटीज पे कुछ भी हो, ठीक है, और सबका अलग अलग नंबर आ रहा हो तो हम नाम नहीं लिखते हैं, हम एवरेज निकालते हैं। ये रीजन समझ में आ गया ना? अब रीजन समझ में आ गया ना, तो यहाँ एवरेज निकालूंगा तो आपको लगेगा मैं ठीक कर रहा हूँ, <laughs> नहीं तो लगेगा सर काहे एवरेज निकाले भाई, क्या जरूरत था आपको। Since there are n number of electrons, सारे लोग बोर्ड एग्जामिनेशन दिए, अलग अलग डायरेक्शन मतलब अलग अलग नंबर्स लाए, तो आपको एवरेज निकालना पड़ेगा ताकि पता चले कि what is the average thermal velocity of all the electrons present inside the conductor. निकालते हैं तो ये हम लोग देखो क्या निकाले बच्चों, सेवन नंबर यहां लिख लीजिए आराम से, एट नंबर पॉइंट में, एट नंबर पॉइंट में निकालते हैं क्या कि एवरेज, जिसको कि हम लोग ना यू से डिनोट करते हैं, इसी ये है क्या भाई यू एवरेज। यू एवरेज कैसे निकालेंगे, तो बोलेंगे U one plus U two plus dot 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 plus क्या हो गया यू एन, एन कैपिटल है total number of electron, divided by क्या हो जाएगा एन, तो ये एवरेज हो गया। कितना लड़का नंबर लाया, कितना लाया, कितना लाया, divide by total number of लड़कास <laughs> लिख दिया तो एवरेज ये होगा क्या। तो सिंस ये डायरेक्शन है रैंडम, तो कोई इधर तो कोई इधर तो कोई इधर, हेंस सबका समेशन करते हैं, ये क्या आ जाता है zero. In spite of having बहुत हाई नेट क्या आ जाता है पता है जीरो, ड्यू टू डायरेक्शन के कारण। अगर मान लो पांच इलेक्ट्रॉन इधर जा रहे हैं तो समझो पांच इधर जा रहा होगा, दस उधर जा रहा है तो दस अपोजिट में जा रहा है, वेक्टर सम करने के बाद आंसर क्या आ जाता है जीरो। तो ये है, ठीक है, इक्वेशन नंबर ले लेते हैं कोई भी वन, यानी कि एवरेज क्या बोलेंगे बच्चों, एवरेज, ये देखो है क्या, average thermal velocities, average thermal velocities of all the electrons, of all the electrons, electrons present inside the conductor, present inside the conductor is क्या हो जाएगा, इज जीरो। ठीक है, ये हो गया। तो ये था क्या कि जब इलेक्ट्रिक फील्ड एक्सटर्नली नहीं अप्लाई होता है तो क्या होता है। अब आते हैं हम कि जब एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करेंगे तब क्या होगा। तो कैसे अप्लाई करते हैं, तो बोलते हैं एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पर देखो क्या है, अप्लाई तो करेंगे with the help of a battery. क्या है बच्चों, with the help of a battery. तो ये हमने एक्सटर्नल बैटरी लगाया, तार के साथ कनेक्ट किया, ये पॉजिटिव टर्मिनल हो गया, नेगेटिव टर्मिनल, टर्मिनल सिंस तार देखो अभी यहां तक सेम है तो ये पॉजिटिव, तो यहां पॉजिटिव, ये नेगेटिव, तो ये क्या है नेगेटिव हो गया। अच्छा, ये है कंडक्टर, कंडक्टर के अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स होता है। अगर पिछला लेक्चर याद हो, इलेक्ट्रोडायनेमिक्स जब मैं एक्सप्लेन कर रहा था तो उसमें क्या बताया था कि कभी भी कोई कंडक्टर अगर है, एक्सटर्नल फील्ड आपने लगा दिया, यानी यहाँ प्लस प्लस प्लस, यहाँ माइनस माइनस माइनस, तो जो भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स है इसके अंदर और पॉजिटिव आयंस है ना, पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज हो गया, तो सारे नेगेटिव चार्ज जो है, यानी कि सारे इलेक्ट्रॉन जो है, देखो बच्चों क्या यानी नेगेटिव चार्जेस इधर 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 जमा होने लगते हैं खिंचा करके, और पॉजिटिव चार्जेस इधर जमा होने लगते हैं, यानी पोलराइजेशन स्टार्ट हो जाता है, यानी उसको हम लोग बोलते हैं charges gets induced on the surface, ठीक है। अच्छा, कब तक इंड्यूस होता है? तो ये जो प्लस और माइनस है इसके वजह से यहां पर है क्या, ई एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड। तो कंडक्टर के अंदर अगर बात करें तो ये है ई एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड, और सिंस जो चार्जेस इंड्यूस हुआ था ये प्लस और ये माइनस, प्लस और माइनस के वजह से इधर क्या है, इसको हम लोग बोलते हैं ई इंड्यूस्ड, ई इंड्यूस्ड। अगर समझो बैटरी नहीं लगा होता, तार नहीं लगा होता तो ऐसा कहानी होता, लेकिन सिंस तार लगा दिए तब क्या हो रहा होगा, तब सोचो ये इलेक्ट्रॉन है, यहां पर इलेक्ट्रॉन का मोशन को समझते हैं क्या है, ये इलेक्ट्रॉन है नेगेटिव, ये है पॉजिटिव, यानी ये पॉजिटिव, तो ये करेगा क्या, एक इलेक्ट्रॉन को पकड़ करके खींच के लाएगा इधर, तो यानी एक इलेक्ट्रॉन इधर आया। ये सेल या बैटरी क्या होता है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल इन नेचर होता है, तो इस पर कोई एक्सेस चार्ज ना जमा होता है ना वहां से लूज होता है। जितना इलेक्ट्रॉन इधर से घुसा उतना ही इलेक्ट्रॉन यहां से चला जाता है, न्यूट्रल। मेरे पास ना पैसा बढ़ना चाहिए ना पैसा घटना चाहिए, एक रुपया आएगा तो एक रुपया जाएगा, तो मैं रहूंगा न्यूट्रल, है ना, ना खुशी होंगे ना दुखी होंगे। <laughs> तो ये ना खुश होता है ना दुख होता है। गया एक इलेक्ट्रॉन, अब ये इलेक्ट्रॉन गया गया यहां से धड़ाक से क्या करेगा, देखो पॉजिटिव का मतलब डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन वहां गया न्यूट्रल कर दिया। इस हिसाब से क्या होता है, देखो ये जो है एक प्लस गया एक ये मतलब एक माइनस प्लस गया, एक इलेक्ट्रॉन और निकलेगा तो एक और जाके न्यूट्रलाइज होगा, क्या होगा यहाँ पे न्यूट्रलाइज। इसी तरह से क्या है, ये सारे जो है यहाँ पर जो इंड्यूस्ड चार्जेस थे हो गया खत्म। सिंस इंड्यूस्ड चार्जेस दोनों जगह हो गए खत्म, तो भैया ये इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड भी क्या हो जाता है, खत्म। कब, जब हम वायर कनेक्ट कर दिए तब ऐसा हुआ, नए वायर कनेक्ट करते तो जमा होते जाता है एक्यूमुलेशन, ठीक है। अच्छा, तो what is the net electric field inside the conductor, तब बोलेंगे बच्चों नेट इलेक्ट्रिक फील्ड अगर बोलेंगे तो ई एक्सटर्नल इधर, ई इंड्यूस्ड तो है ही नहीं, हेंस यही है मेरे लिए क्या, net electric field inside the conductor, जो कि बराबर हो जाएगा किसके, ई एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के बराबर हो जाएगा। यही है इलेक्ट्रोडायनेमिक्स कि कंडक्टर के अंदर जो है ना इलेक्ट्रिक फील्ड है। अब कंडक्टर के अंदर अगर इलेक्ट्रिक फील्ड है तो हमें पता है कि सब इलेक्ट्रॉन है नेगेटिवली चार्ज, वो इलेक्ट्रिक फील्ड करेगा क्या, इलेक्ट्रॉन को पकड़ के खींचेगा। क्या करेगा, खींचेगा। तो हम यहाँ पर जो है पहला पॉइंट देखो इसमें क्या लिख सकते हैं कि in the presence of external electric field, इधर लिखता हूं, बना लीजिए डायग्राम। तो बोलेंगे व्हेन, सबसे पहला पॉइंट क्या लिख, an external electric field is applied across the conductor या across the ends of a conductor with the help of a battery and connected with a wire, then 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 देखो होगा क्या, हम जानते हैं क्या भैया, ई इंड्यूस्ड जो है it will become equal to क्या है, zero. Therefore net electric field inside the conductor जो है वो हो जाएगा कितना, ई एक्सटर्नल के बराबर हो जाएगा। तो दिस इज इक्वेशन नंबर क्या बोलते थे, टू। वो नंबर क्या था, एवरेज वाला थर्मल वेलोसिटी जो जीरो था, ठीक। यानी net electric field inside the conductor होगा। ये नेट इलेक्ट्रिक फील्ड इनसाइड जो है ना, इसको हम लोग डिनोट कर देते हैं क्या चीज से, ई से। तो E will be equal to क्या हो जाएगा, ई एक्सटर्नल। इसको कर देते हैं सेकंड नंबर से डिनोट। तो बोलेंगे ना what is the net electric field inside the conductor, अब वो जीरो नहीं है, वो कुछ ना कुछ है ई एक्सटर्नल। तो होगा क्या, होगा क्या, सारे इलेक्ट्रॉन्स इसमें देखोगे बच्चों, ये प्लस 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 यहाँ, माइनस माइनस यहाँ, अगर फ्री इलेक्ट्रॉन्स को देखोगे तो वो होगा क्या, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन, सारे इलेक्ट्रॉन्स एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से क्या होगा, उस पर फोर्स लगेगा, ये पॉजिटिव पकड़ के उसको खींचेगा और ये नेगेटिव इलेक्ट्रॉन को धक्का देगा, यानी सारे इलेक्ट्रॉन जितने भी हैं सब पर एक इलेक्ट्रिक फोर्स लगेगा और सेम डायरेक्शन में लगेगा। किधर, इलेक्ट्रिक फील्ड है इधर, इलेक्ट्रिक फील्ड है इधर, भैया नेगेटिव चार्ज होने की वजह से फोर्स लगेगा इधर। ठीक ठाक है, लिखे तो ये लिख लिए, ये लिख लिए। सेकंड पॉइंट में हम क्या लिखेंगे, तो सेकंड पॉइंट में लिखेंगे कि ड्यू टू ई एक्सटर्नल, यानी external electric field inside the conductor, inside the conductor each electron, each electron experiences, पूरा कहानी है जैसा ना चल रहा है एकदम। ड्यू टू ई एक्सटर्नल यानी external electric field inside the conductor, each electron experiences, experiences an electric force, experiences an electric force and hence, देखो जैसे ही फोर्स लगा एक डायरेक्शन में तो force equal to mass into acceleration, यानी हम कह सकते हैं कि सारे इलेक्ट्रॉन्स पर एसेलरेशन होगा और वो एसेलरेट करेगा सेम डायरेक्शन में। तो देखो experiences an electric force and hence gets accelerated, and hence gets accelerated, accelerated in the opposite direction of, in the opposite direction of, opposite direction of E external. ठीक है, तो हम लोग जो है देखते हैं कि क्या वैल्यू होगा फोर्स का, कितना होगा वो सारा चीज। तो भैया ई एक्सटर्नल कंडक्टर के अंदर है इधर, इलेक्ट्रॉन है ऐसे, तो इस पर फोर्स लगेगा, इलेक्ट्रिक फोर्स इधर है ना अपोजिट डायरेक्शन में, और वो फोर्स होगा क्या, Q E Q E Q E. तो देखो इलेक्ट्रिक फोर्स कैसे लिखेंगे, क्यू इंटू ई होता है, लेकिन सिंस चार्ज मेरे पास इलेक्ट्रॉन है तो क्या लिखेंगे, माइनस ई और इंटू ई हो जाएगा। और फोर्स बराबर होता क्या है बच्चों, फोर्स बराबर क्या होता है, मास इंटू एसेलरेशन। तो ये जो इलेक्ट्रिक फोर्स है देखो हो जाएगा mass into acceleration, mass constant, ये कैसा मतलब ये स्केलर क्वांटिटी है वेक्टर क्वांटिटी, तो इस पर वेक्टर लगेगा, माइनस ई इंटू हो जाएगा ई। ये माइनस साइन का सिग्निफिकेंस है, देखो माइनस बतलाता है कि जिधर एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है ना इधर, तो उसके ठीक ऑपोजिट डायरेक्शन में लगेगा इलेक्ट्रिक फोर्स। ई एक्सटर्नल को डिनोट क्या चीज से कर रहे हैं, ई से। ये हो गया। हेंस सारे electron will get accelerated in the opposite direction of external electric field. ये हो जाएगा इक्वेशन नंबर थ्री। तो ये ए बराबर लिखेंगे क्या, ये हो जाएगा minus E E divided by क्या हो जाएगा एम। लिख लीजिए इसको।
तो एक्सेलरेशन समझ में आ गया। अब भाई है क्या कहानी, बहुत सारा, बहुत सारा कहानी है कि सिंस हमने देखा कि कोई भी इलेक्ट्रॉन जो था ना, जब एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं था, नहीं था तब क्या था, सब धड़ाम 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 ऐसे रैंडम मोशन में सब मूव कर रहा था, ठीक है। कितना वेलोसिटी से, मान लो कि पहला इलेक्ट्रॉन है तो you one velocity से मूव कर रहा था। अब एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड लग गया तो क्या होगा, तो बोले जो रैंडम इधर इधर ऐसे ऐसे मूव कर रहा था ना, अब क्या है, उस पर फोर्स लग रहा है। क्या लग रहा है बच्चों, फोर्स लग रहा है, और सारे इलेक्ट्रॉन पर सेम फोर्स लगेगा, सारे इलेक्ट्रॉन पर सेम फोर्स सेम एक्सेलरेशन। तो कहानी कैसा होगा वो एक यहां पर आपको करके बतलाता हूं। देखो जरा क्या है, एक electron when no external electric field, जब ई एक्सटर्नल जब जीरो था, ठीक है, तब देखो कैसे था कि यहां मान लो ऐसे गया फिर टकराया, कोई you velocity से मान लो मूव कर रहा है बच्चों, ठीक है, गया टकराया, टकराने के बाद इधर गया, ठीक है, फिर यहां टकराया, टकराने के बाद यहां आया। अगर ये पॉइंट मैं बोलता हूं ए, तो ये पॉइंट है मेरा क्या है बी, जरा अंदरूनी समझो जरा, यानी ए से टकराते टकराते यहां आया। जब एक्सटर्नल कोई फील्ड था नहीं, इस पर कोई फोर्स वगैरह कुछ नहीं लग रहा था, लेकिन जैसा ही ई एक्सटर्नल जो है वो लगा, इस नॉन जीरो, तब क्या होगा, देखो क्या है, पकड़ के उसको खींचेगा इस डायरेक्शन में, तब आप खुद समझ जाओगे कि है ना, देखना क्या है, ए पॉइंट यहाँ है, जा रहा था you velocity से, लेकिन पता है कि उस पर फोर्स लग रहा है, पकड़ करके खींचेगा, तो क्या इसी डायरेक्शन में जाएगा क्या, नहीं, जा रहा है इधर और उस पर एक्सेलरेशन यानी फोर्स लगेगा इधर। देखो फोर्स बोलो या एक्सेलरेशन बोलो, दो, दोनों का डायरेक्शन किधर होगा, इधर। तो भैया अब ये फेंकाएगा किधर, सोच करके देखो, जा रहा था इनिशियल थर्मल वेलोसिटी से इधर, लेकिन पकड़ के कोई खींचेगा इधर तो वो जाएगा किधर, तो ये भी वेक्टर ये भी वेक्टर, दोनों के कहीं रिजल्टेंट बीच में फेंका जाएगा। So this will be the velocity जो है वो गेन करेगा। कितना गेन करेगा वो इससे अलग होगा क्योंकि एसेलरेट हुआ है। तो कितना गेन करता है, लेट इट क्या है, मान लो ये u1 है तो वो गेन कर लिया कुछ और वेलोसिटी, दैट इज v1। तो मोशन कैसा होगा वो समझिएगा जरा, क्या होता है, ए से यहां गया, इधर ना जाकर के थोड़ा सा इधर डाइवर्ट हो जाएगा, देखो थोड़ा सा इधर घसक गया, ठीक है, फिर इधर जो जा रहा था, देखो ये है वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी डायरेक्शन, लेकिन फोर्स इधर लगेगा तो जाएगा किधर, इधर बीच में कहीं, किधर जाएगा, बीच में कहीं, तो हम लोग बोलेंगे इधर है, यहां से कहीं बीच में जाएगा, ठीक है। अब जब कोई फोर्स नहीं खींच रहा था तो यहां आता था ऐसे, लेकिन अब पकड़ करके पता है कि भैया यहां पर है, इसको एसेलरेशन लगेगा, तो इनिशियल वेलोसिटी इधर, एसेलरेशन इधर, जाएगा किधर, कहीं बीच में, तब बीच में कहीं जाएगा तो ऐसे, तब बीच में कहीं जाएगा तो ये होगा ऐसे, यानी कि पहुंच कहाँ जाएगा पता है, यहाँ ना पहुंच करके बी पॉइंट पे ना पहुंच के थोड़ा सा आगे घसक जाएगा। तो दिस इज पॉइंट है मान लो कि बी, ठीक है, जो पहले पहुंचता अब पहुंच रहा है कोई पॉइंट सी पर। यानी हुआ क्या, due to external electric field जहां पर आ रहा था ना, थोड़ा से लेकर के यहां से यहां तक वो क्या कर गया, घसक गया। इसी घसकना को अंग्रेजी में बोलते हैं ड्रिफ्ट हो गया। क्या हो गया, ड्रिफ्ट। मेरे लैंग्वेज में अगर बोलो कि भाई हम जहाँ थे चुपचाप खड़ा थे, लेकिन एक आंधी आया मेरे को उड़िया के लेके चला गया, तो ड्रिफ्ट का मतलब हो गया उड़ियाना। मैं नहीं जाना चाह रहा था, बाहर से पकड़ के मेरे को कोई खींच लिया। कौन खींचा या कौन धक्का दे दिया, भैया आंधी आया। तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड एक्सटर्नल लगता है वो एक आंधी है, जो इलेक्ट्रॉन को बेचारा ऐसे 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 पहुंच रहा था, खींचा था, थोड़ा घसक गया, घसका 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 तक कहीं और घसक गया, तो जितना दिस गेट्स ड्रिफ्टेड। ये था मान लो कि u u u u u, अब जो गेन कर लिया वो होगा वेलोसिटी, क्या हो जाएगा, वी। समझ में आया यहां से पूरा, है ना। अच्छा बच्चों देखो, एसेलरेशन ऐसा हो गया। अब किसी भी क्रॉस सेक्शनल एरिया से, किसी भी मान लो कि कोई भी क्रॉस सेक्शनल एरिया अगर देखें, एक इलेक्ट्रॉन लेते हैं पहला, मान लो उसका इनिशियल वेलोसिटी इधर था तो कितना था, u1, समझिएगा कितना था, u1। इस पर फोर्स लगेगा क्या, सेम फोर्स लगेगा भैया। तो फोर्स लगने का मतलब क्या, एसेलरेशन इधर होगा, तो ये फेंकाएगा किधर, कहीं बीच में। तो लेट जो वेलोसिटी गेन किया क्या, v1। लेकिन क्या है, ये है u1, ये है एसेलरेशन, तो ये भागेगा कहीं और बीच में, जैसी भागा घसका मारेगा धड़ाक से कोलिजन। तो जो ये वेलोसिटी गेन किया, एसेलरेशन भी लगा है। देखो क्या है, मैं पिछले लेक्चर में शुरुआती ही जो पहला स्लाइड ही था उसमें बोले थे कि Current Electricity में मोशन ऑफ चार्ज होता है, charge moves with constant velocity. यहां पर क्या हो रहा है, वेलोसिटी इनिशियली है यू, एसेलरेशन भी हुआ, उसके वजह से कुछ वेलोसिटी गेन किया, यानी कि यानी यहां चार्ज तो एसेलरेट कर रहा है, चार्ज तो एसेलरेट करके कुछ वेलोसिटी हो रहा है, है ना, कुछ थोड़ा सा घपला है <laughs> उसको समझ बीच में ही पता चलेगा कि क्या है, देखिएगा। तो कुछ वेलोसिटी गेन किया, लेकिन जैसे ही गेन किया ना भैया, फिर से क्या हो गया, टकरा गया, और टकराया वेलोसिटी फिर क्या हो गया, जीरो। यानी कि ये जो यहां से यहां तक जो टाइम लिया ना कि ताकि दूसरा से कोलाइड करे, उसको बोलते हैं बच्चों time taken by the electron between two successive collision या बिटवीन सक्सेसिव कोलिजन्स, उसको हम लोग बोलते हैं Relaxation Time। पहला इलेक्ट्रॉन कितना टाइम लेगा कोलाइड करने के लिए, लेट टाउ वन। तो टाउ वन क्या बोलते हैं पता है क्या, time taken by, time taken by first electron, first electron between successive collision, between successive collision, time taken by first electron between क्या है, सक्सेसिव कोलिजन। ये अब यहीं पर अगर कोई दूसरा इलेक्ट्रॉन बोले, मान लो कि दूसरा इलेक्ट्रॉन, तो भाई लेट ये जो है ना u2 से इधर जा रहा था, इस पर भी एक्सेलरेशन क्या लगेगा, सेम, तो ये देखो फेंका जाएगा कहीं इधर, थोड़ा सा ड्रिफ्ट कर गया, कितना वेलोसिटी गेन कर लिया, लेट it be v2। तो ये जो जितना टाइम लेता है, जैसे ये घसक करके जाएगा फिर टकराएगा, तो ये टाइम लेता है कितना, टाउ टू। तो टाउ टू क्या बोलेंगे, time taken by second electron between successive collision. इसी तरह से dot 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 dot, let मेरे पास है कौन सा, एंथ इलेक्ट्रॉन, मान लो उसका रैंडम वेलोसिटी जो है ना इस डायरेक्शन में था यू एन, उस पर भी एसेलरेशन सेम लगेगा। एसेलरेशन का डायरेक्शन इधर है क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड एक्सटर्नली कौन है, ई इधर, तो सारे का एसेलरेशन इधर इधर है, जिसके वजह से ये क्या होगा, ये भैया कहीं और घसक जाएगा, वेलोसिटी कितना गेन करेगा वी एन, लेकिन ये भी जाकर के फिर टकरा गया। ये कितना टाइम लिया, लेट टाउ एन, क्योंकि देखो बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स है, बोले जैसे सबको अलग अलग तरह से गर्मी लगेगा भैया, सब टकराया टकराया टकराया, अब कितना क्लोजली कोई नज़दीक नज़दीक है, कोई थोड़ा सा दूर है, तो अलग अलग टाइम ले रहा है कोलिजन में, सक्सेसिव कोलिजन में। तो ये लिया tau one, tau two, tau N. Since करोड़ों जब भी कोई चीज़ होता है ना तो अलग अलग टाइम है, तो हम सिखा चुके हम average of all the time निकालेंगे कि ये टाउ वन लिया, टाउ टू लिया बिटवीन सक्सेसिव कोलिजन, तो बिटवीन सक्सेसिव कोलिजन का एवरेज टाइम क्या होगा, इसी को हम लोग बोलते हैं Relaxation Time. क्या बोलेंगे बच्चों, Relaxation Time. नाम क्यों पड़ा रिलैक्सेशन, क्योंकि भैया इतने टाइम तक जो है ना वो कोलाइड नहीं करता, रिलैक्स रहता है, बस वो एसेलरेट कर करके कुछ वेलोसिटी गेन किया, लेकिन जैसे ही टकरा गया कहानी खत्म। तो इतने है Relaxation Time, उसके बाद तो टकराहट चालू। तो यहां पर देखो बहुत सारे चीज आता है क्या, एक तो सबसे पहले क्या, एवरेज अगर हम निकालेंगे of all the time taken by the electrons between successive collision, जिसको कि हम लोग बोलते हैं टाउ, तो ये हो क्या जाएगा tau one plus tau two plus dot dot dot, ये हो जाएगा टाउ एन डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा एन। ये हो गया इक्वेशन नंबर को भी कितना था, थ्री था ना, उधर कहाँ तक आए थे बच्चों, थ्री, एक बार चेक कर लूँ, थ्री, चलो फोर हो जाएगा। क्या हो गया फोर। अच्छा एक एक करके देखें, इसका इनिशियल वेलोसिटी you, एसेलरेट किया फिर गेन किया भी, टाइम लिया टी, तो इस हिसाब से देखोगे पहला इलेक्ट्रॉन का क्या लिख सकते हैं हम, v और t में एक रिलेशन क्या हो जाएगा, v equal to u plus A T A T A T. देखो सबसे पहले जैसे है ना, देखो कैसे लिख रहा हूं मैं, v equal to u plus A T A T. पहला इलेक्ट्रॉन गेन किया वेलोसिटी v1, इसका इनिशियल वेलोसिटी था थर्मल वाला u1, एसेलरेशन है a, टाइम कितना लिया टाउ वन, ये पहला इलेक्ट्रॉन के लिए हो गया। सिमिलरली दूसरा के लिए कैसे लिखेंगे, तो u plus A T A T, तो you to, acceleration क्या है भैया सबका सेम, टाइम कितना लिया टाउ टू, उसी तरह से डॉट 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 अगर nth इलेक्ट्रॉन का लिखेंगे तो ये हो जाएगा U N plus A I into क्या हो जाएगा टाउ एन। ठीक, सिंस सब इलेक्ट्रॉन अलग अलग वेलोसिटी गेन करता है, अलग अलग गेन करता है, अलग अलग डायरेक्शन में, अलग अलग डायरेक्शन में अलग अलग गेन करता है, फिर से हमें क्या निकालना, what is the average of all the velocities gained by all the electrons, तो वो क्या आएगा देख लेते हैं जरा। यही जो एवरेज जो होता है ना बच्चों, सारे जो इलेक्ट्रॉन्स गेन किया जो वेलोसिटी ना, उसी को हम लोग बोलते हैं क्या पता है, Drift Velocity. क्योंकि यहीं से देखो पता चल रहा होगा कि जाने वाला इधर था लेकिन फाइनल वेलोसिटी गेन किया, देखो ड्रिफ्ट कर गया, जाने वाला यहाँ था लेकिन एक्सेलरेशन की वजह से घसक गया इधर, ड्रिफ्ट कर गया, जाने वाला था यहाँ लेकिन घसक गया, ड्रिफ्ट कर लेता है। तो ये है वेलोसिटीज जो आफ्टर ड्रिफ्टिंग जो है ना वो एक्वायर करता है, तो उसको बोलते हैं Drift Velocity. ठीक, तो चलो लिखते हैं लास्ट एक्सप्रेशन कि क्या है भाई, कि the average of all the velocities, all the velocities, the average of all the velocities gained by, gained by all the electrons, gained by all the electrons, the average of all the velocities gained by all the electrons, all the electrons is given, is called, क्या बोलते हैं उसको, is called drift velocity, drift velocity, ठीक है, क्या बोलते हैं उसको, Drift velocity. और Drift velocity बोले बच्चों इट इज गिवन बाय, देखो कैसे निकालते हैं हम लोग, डिनोट करते हैं वीडी से, तो ये है average of all the velocities, तो लिखेंगे कैसे, तो v1 plus v2 plus dot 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 dot, ये हो जाएगा vn डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा n, average of all the velocities. v1 के जगह पर क्या लिखेंगे, u1 plus a into tau one, बस अब वैल्यू सब्सटीट्यूट करना है, ठीक है। v2 के जगह पर u2 plus a into tau two है, टाउ टू, ठीक है। वेक्टर कहाँ का लगे, u और a पर, a सबका है सेम, प्लस उसी तरह से डॉट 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 ये हो जाएगा u n प्लस हो जाएगा a इंटू क्या हो जाएगा tau n divided by total कितना है भाई, n इलेक्ट्रॉन्स है। हेंस ये आने वाला देखो क्या है, u u u सबको एक तरफ कर लेते हैं तो वो भी डिवाइडेड बाई n हो जाएगा, है ना। और 80 80 80 सब है, उसमें देखो ए कॉमन आ रहा है, क्या आ रहा है बच्चों, ए कॉमन, तो आएगा क्या tau one plus tau two plus dot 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 tau n, उस वो भी डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा एन, यानी सेपरेट करके अगर लिखे तो u one plus u two plus dot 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 u n divided by n इधर एक अलग आ गया, प्लस एसेलरेशन अगर कॉमन ले ले तो ये बचने वाला है tau one plus tau two plus dot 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 tau n divided by क्या हो जाएगा एन। हेंस ये हम लोग जानते हैं देखो क्या कि भाई ये क्या है, it is zero, average of all the thermal velocities क्या आ जाता है जीरो। हेंस मेरे पास बचेगा क्या ए आई इंटू क्या है, ये पूरा मिलकर के क्या हो जाता है tau, average of all the time taken by all the electrons. Hence drift velocity जो है ये आ गया है कितना, ए इंटू टी। बड़ी आसान है, पहले सब समझ लीजिए फिर बाद में याद करा दूंगा कितना हो जाएगा ए इंटू टी। देखते हैं जरा लिख करके कि ए बराबर क्या था एसेलरेशन का, तो minus E E divided by क्या था एम। एसेलरेशन क्या होता है, force divided by mass, force है Q E Q E Q E, बस बहुत आसान, आई इंटू हो जाएगा टाउ। ये हो गया पता है relation of drift velocity and relaxation time in vector form. क्या है बच्चों, वेक्टर फॉर्म, यही रिलेशन है। अगर हम मैग्नीट्यूड वाइज इसको अगर लिखे मैग्नीट्यूड फॉर्मेट में, तब देखो क्या बनेगा, सिर्फ वीडी ये हो जाएगा E E tau divided by क्या आ जाएगा एम, तो ये हो गया मैग्नीट्यूड ई ई टाउ बटे क्या है एम। बड़ी आसान हो गया, एकदम सिंपल सा है ना। तो सारे मैकेनिज्म समझ में आया, थोड़ा सा लेंदी रहता है, समझ में आता है, मैंने समझना बड़ी इंपॉर्टेंट होता है, इसीलिए थोड़ा सा लेंदी होता है, ठीक। अब हम इसको याद करते हैं कि क्या है भाई, है ना। देखो <clears throat> तो trick to learn relation between V D and इतना सिंपल सा, जैसी वी डी drift velocity और टाइम बोला ना, तो ये कैसा रिलेशन है पता है, वी टी रिलेशन है। कैसा रिलेशन है बच्चों, V T. VT relation physics में क्या होता है, V equal to U plus A T, V equal to U plus A T. तो सीधे लिखिए V equal to U plus A T, A T, A T, A T, A T, A T, A T. हमको पता है कि भैया एवरेज ऑफ ऑल द ना, उसको ड्रिफ्ट बोलते हैं। तो अगर आप इसका एवरेज ले रहे हो तो इसका भी एवरेज लेना पड़ेगा, तो इसका भी एवरेज लेना पड़ेगा। कितना मस्त है ना, एवरेज एवरेज एवरेज। एसेलरेशन ये एवरेज नहीं, क्योंकि सबका सेम था तो ये कांस्टेंट सबके लिए, ठीक है। तो वी एवरेज यू एवरेज कहानी खत्म हो जाता है। तो एसेलरेशन क्या होगा, क्या होगा एसेलरेशन, फोर्स बटे मास। फोर्स क्या होता है, क्यू ई यानी कि ई ई बटे एम। तो देखो एसेलरेशन फोर्स बटे मास और टाइम एवरेज को क्या बोलते हैं, टाउ, यानी कि ऐसे ये हो गया। तो जब भी कभी बोले ना कि भाई वीडी और टाइम का बताओ, तो बोलो वी और T, V T, V equal to U plus A T, V equal to U plus A T, U zero होता है, ए क्या है, फोर्स बटे मास, कहानी खत्म। तो V equal to U plus A T तो बोल ही सकते हैं, तो जब बोलेगा ना उसी से ये याद रहेगा, ठीक है। V equal to A T, A T, A T, A T हो गया, ई टाउ बटे क्या हो जाएगा एम। चलिए नेक्स्ट रिलेशन आते हैं बच्चों, relation between current and drift velocity. अब हमारे पास जो है ना पूरा कहानी पिक्चर क्लियर है। अच्छा एक चीज इसमें बताना जो है ना आप लोग को, जो मैं थोड़ा जरूरी समझता हूं बच्चों, कि सर सारे इलेक्ट्रॉन तो एसेलरेट किया, सारे इलेक्ट्रॉन तो एसेलरेट किया, तो क्या ये एसेलरेटेड मोशन नहीं कहलाएगा क्या? कांस्टेंट कैसे हो गया भाई, कांस्टेंट कैसे हो गया? तो देखो यहां पर क्या है बच्चों कि सिंस जो है ना, अगर मान लो ये कंडक्टर यहां से लेकर के क्रॉस सेक्शनल एरिया और यहां क्रॉस सेक्शनल एरिया है, अगर सारे इलेक्ट्रॉन्स जो भी है अगर सब ना एसेलरेट करके ही जो है यहां से लेकर के यहां तक आते, सब एसेलरेट करके ही जाते रहता कंटिन्यूअसली, तब हम लोग बोलते देखो भाई एसेलरेट कर रहा है, यानी कोई फिक्स्ड टाइम इंटरवल तो हो कम से कम जहां पर सारे एसेलरेट करा, तब बोले एसेलरेटेड मोशन। भैया ये क्या है, मतलब एसेलरेट किया बस धड़ाक से उसका वेलोसिटी जीरो हो गया, एसेलरेट किया धड़ाक से उसका जीरो हो गया, एकदम माइक्रो माइक्रो सेकंड में समझो tau one tau two tau three tau three सब है ना, उतने उतने सेकंड में। तो ये जो है जब हम Drift velocity एवरेज सबका निकालते हैं ना, तो वो क्या आता है, एक तो बहुत स्मॉल वैल्यू आता है, बहुत स्मॉल वैल्यू आता है Drift velocity का, और वो होता है क्या, कांस्टेंट, ठीक है। इसीलिए हम लोग एसेलरेटेड मोशन इसको नहीं लेते हैं, कांस्टेंट ये लेते हैं। तो ये जो Drift velocity देख रहे हो ना, V D V D V D, तो it is very small, it is very small and it is a constant value. कैसा वैल्यू होता है पता है, कांस्टेंट वैल्यू होता है। और जो वेरी स्मॉल होता है तो वो बच्चों कितना ऑर्डर का होता है पता है, of the order Of the order of ten to the power minus four metre per second का होता है। इतना कम होता है ये Drift velocity. यानी कि किसी भी क्रॉस सेक्शनल एरिया पर अगर आप ले लिए इलेक्ट्रॉन, तो सारे इलेक्ट्रॉन देखो क्या है, रैंडम मोशन मूव कर रहा था, ठीक है, लेकिन एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण सब आपको थोड़ा सा घसका हुआ नजर आएगा, घसकेगा, सब घसकेगा, थोड़ा सा ड्रिफ्ट होगा, ठीक है, बहुत स्लो स्पीड से है, लेकिन सिंस किसी भी क्रॉस सेक्शनल एरिया पर सब हल्का सा घसक गया तो बोलेंगे क्या, देखो net flow of charge takes place through any cross sectional area, hence current flow. <laughs> यही है, ठीक। अब इससे बहुत कुछ क्लियर हो गया, कहने को एक डेरिवेशन, लेकिन क्लियर बहुत सारा चीज। देखिए relation between current and drift velocity. अब हमको पता है कि मेरे पास कंडक्टर है, कंडक्टर के अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, ये क्रॉस सेक्शनल एरिया है। हमको पता है कि कोई बैटरी का वोल्टेज है भी, जैसे ही हम ये लगाएंगे किसी कंडक्टर के क्रॉस तो ये हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा माइनस। तो यहाँ पर क्या हो गया, ई एक्सटर्नल हो गया है इस डायरेक्शन, जिसको कि ई बोल दे रहे हैं, मैग्नीट्यूड लिखे तो। लेट जो है यहां से यहां लेंथ ऑफ द कंडक्टर है एल। अब पता है कि जैसी एक्सटर्नल फील्ड लगाते हैं सारे इलेक्ट्रॉन किसी भी क्रॉस सेक्शनल एरिया पे देखेंगे तो ड्रिफ्ट कर जाता है, ड्रिफ्ट कर जाता है, घसक जाता है एक्सटर्नल फील्ड के ऑपोजिट डायरेक्शन में। देखो घसकेगा, किस स्पीड से सारे इलेक्ट्रॉन घसकता है भाई, हमको पता चल गया वीडी से, एन इलेक्ट्रॉन से। एवरेज निकालेंगे तो वो Drift velocity तो वीडी से घसक रहा है। सर आप कर क्या रहे हो? <laughs> बिल्कुल कर क्या रहे हो, मैं करंट और Drift velocity के बीच में रिलेशन निकाला तो इलेक्ट्रॉन्स ड्रिफ्ट करेगा वीडी से, ये पता चल गया। करंट क्या होता है देखो जरा, करंट होता है कि rate of flow of charge. तो देखो कि कितना चार्ज जो है फ्लो करेगा किसी भी क्रॉस सेक्शनल एरिया से। तो एक कंडक्टर हमने ले लिया, देखो यूनिफॉर्म ऐसे लिए है, तो यहां पर क्रॉस सेक्शनल एरिया ए है, तो ये भी कितना है ए। तो एक तो बैटरी का मैकेनिज्म समझ में आता है, जितना इलेक्ट्रॉन यहां से घुसेगा उतना ही इलेक्ट्रॉन यहां से निकलेगा, यानी जितना चार्ज इस क्रॉस सेक्शनल एरिया से घुसेगा उतना ही इस क्रॉस सेक्शनल एरिया से चार्ज क्या होगा, निकलेगा। तो हम लोग बोलेंगे देखो किसी भी क्रॉस सेक्शनल एरिया से what is the net flow of charge taking place, तो आप ये बता दो कि कितना इलेक्ट्रॉन्स फ्लो कर रहा है। एक इलेक्ट्रॉन अगर फ्लो करेगा तो चार्ज होगा वन ई, दो इलेक्ट्रॉन अगर फ्लो करता तो टू ई, चार्ज निकालने के लिए तीन करता तो थ्री। हमें यह बताना कि कितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करेगा, let n number of electrons is flowing, तो यहाँ एन ई हो जाएगा। और कितना टाइम लेगा क्रॉस सेक्शनल एरिया को पार करने में, तो कंडक्टर हम लिए हैं यहां से यहां तक लेंथ है कितना एल, तो डिस्टेंस है टोटल एल। किस स्पीड से इलेक्ट्रॉन आता है भाई पार करता है कंडक्टर के अंदर, वो वीडी। तो यह डिस्टेंस, यह स्पीड, हमको जब टाइम निकालना होगा तो distance equal to speed into time, तो वहां से एक रिलेशन निकल गया, यानी कि बस चार्ज निकालो। अब सोचो बच्चों कंडक्टर है भाई साहब, कंडक्टर के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स है, करोड़ों इलेक्ट्रॉन्स है, तो हम कैसे पता करें कि how many number of electrons are there जिससे कि हम चार्ज निकाल सके। तब सिंस जब बहुत करोड़ों इलेक्ट्रॉन्स होता है ना, नहीं, नहीं पता होता है, तब हम किसका सहारा लेते हैं। देखो जरा, लेट ये मैं पेन का जो है ना करोड़ों पेन है पूरा दुनिया में, ठीक है, बहुत सारे फैक्ट्रीज है, बहुत सारा जगह पे मैन्युफैक्चर हो रहा है। तो हम बोलते हैं अरे यार अब करोड़ों एक कितना है यही नहीं पता है, तो उसका दाम कितना होगा कलम का हमको क्या पता। तो जब नहीं पता होता है तो हम बोलते हैं एक कलम का दाम जो है ना कितना है, तो बोलते दो हज़ार रुपया। अब ठीक है, अब जितना कलम भी हो कोई दिक्कत नहीं है, अब तो दो हज़ार से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो टोटल दाम निकल जाएगा। तो एक कलम का दाम हम निकाल रहे हैं जिससे कि समझ में आता है फिजिक्स, यहाँ भी वही करते हैं। सिंस there are करोड़ों इलेक्ट्रॉन्स, तो एक पैरामीटर हम डिफाइन करते हैं कि भैया पर यूनिट वॉल्यूम देखो कितना यूनिट वॉल्यूम, यानी वन मीटर इस मतलब वन मीटर क्यूब, उसमें बताओ कि कितना इलेक्ट्रॉन्स है, तो उसको हम स्मॉल एन से डिनोट करते हैं। यानी एक कलम देख लो उसका कितना दाम है वो बता दो, बस ठीक है, उसके बाद तो टोटल का निकाल ही लेंगे। यानी एक पैरामीटर आ रहा है बच्चों, पता है क्या, let N be the number of free electrons, क्या है, let N be the number of free electrons present per unit volume in the conductor, present per unit volume, per unit volume of the conductor, of the क्या है, कंडक्टर। ठीक है, पता चला, let N be the number of free electrons present per unit volume, यानी पर यूनिट वॉल्यूम का मतलब क्या हो गया कि वन मीटर क्यूब, अगर इधर वॉल्यूम लिख रहे हैं ना, इधर लिख रहे हैं बच्चों कितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना है, तो एक मीटर क्यूब में कितना इलेक्ट्रॉन्स है वो है एन। तो अब हमें निकालना कि टोटल जो वॉल्यूम ऑफ द कंडक्टर है उसमें कितना इलेक्ट्रॉन्स है वो देख लो, ताकि हम चार्ज निकाल सके। तो भैया total volume of the conductor है कितना, सिलिंड्रिकल इन शेप है, क्रॉस सेक्शनल एरिया है ए और लेंथ है कितना एल, तो टोटल वॉल्यूम कितना हो गया एरिया आई इंटू क्या हो जाएगा लेंथ। यानी कि लिख लो इसको, डायग्राम बना लो पहले, उसके बाद लिखते ठीक। तो क्या बोलेंगे, since total volume, total volume of conductor हो कितना जाएगा, तो total of volume of conductor हो जाएगा एरिया इंटू लेंथ। ठीक है, तो सिंपल से देखो बच्चों, क्या एक मीटर क्यूब में कितना इलेक्ट्रॉन्स है एन, तो टोटल वॉल्यूम मेरे पास है एल, तो इतना मीटर क्यूब में कितना इलेक्ट्रॉन्स हो जाएगा, तो मल्टीप्लाई कर देंगे। एक कलम का दाम दो हजार रुपये, तो इतना कलम का दाम कितना, मल्टीप्लाई कर दो तो एन इंटू क्या हो जाएगा एल। ये आ क्या रहा है भाई, ये क्या आ रहा है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना है, ये क्या है वॉल्यूम वॉल्यूम वॉल्यूम, जैसे कैसे लिखते थे कलम रुपया रुपया रुपया, ये है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो मेरे पूरे कंडक्टर में पूरे वॉल्यूम में कितना है वॉल्यूम टोटल ए एल, तो टोटल वॉल्यूम में कितना इलेक्ट्रॉन्स है वो निकल गया, कितना इलेक्ट्रॉन्स है total, let it be N, वही देखो आ गया है क्या है capital N, this is the total number of electrons N A L. मेरा नाम आने वाला है अनिल इसमें <laughs> जब पढ़ता था तो कोई बताया नहीं था, अभी आएगा देखो। तो टोटल वॉल्यूम इतना, सिंस एक मीटर क्यूब में एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, तो टोटल वॉल्यूम में टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना हो जाएगा एन टाइम्स ए एल। इधर से आप देख लो, इधर अंग्रेजी लिख रहे हैं तो बोलेंगे therefore total number of electrons, total number of electrons present in A L volume, A L volume, ठीक है, ऑफ कंडक्टर, ये कितना हो जाएगा। तो इसको हम डिनोट क्या चीज़ से करेंगे, टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को एन से, और वो निकालेंगे कैसे, तो बोलेंगे छोटका एन आई इंटू क्या हो जाएगा A L A L A L. कैसे लिख रहे हैं ना वो यहाँ से देखिएगा तब समझ में आएगा। एक कलम का दाम बीस कलम का दाम, ऐसे करके, ठीक। तो एन ए एल हो गया। अब देखो क्या है, सिंपल सब टोटल नंबर ऑफ ना हमें इलेक्ट्रॉन्स पता चल गया, तो बोले भैया चार्ज ऑफ वन इलेक्ट्रॉन जो है वो होता है कितना, E one point six into ten power minus nineteen coulomb. मेरे पास टोटल है कितना, एन इलेक्ट्रॉन्स, तो therefore charge of N electrons ये कितना हो जाएगा, एन ई। क्या यही क्यू नहीं हो गया मेरे लिए, टोटल चार्ज ऑफ पूरा एन इलेक्ट्रॉन्स कितना हो गया, क्यू। तो देखो देयरफॉर अगर बोलेंगे क्यू बराबर है N E N E, capital N है कितना, N A L I into E. इसको ना सूर्या के लिखो जरा सा, कैसे सूर्या के लिखेंगे, देखो मेरा नाम है, मेरा नाम देखो कैसे होता है बच्चों, ए एन, मेरा नाम होता है कैसे, ए एन आई एल, है ना। तो थोड़ा सा यहाँ चेंज कर लो, अनिल को ना ए एन ई एल लिखेंगे, कैसे लिखेंगे, ए एन आई एल के जगह पे ई एल, अनिल। भैया याद करने के लिए कुछ तो बोल ही सकते हैं, है ना। <laughs> फिजिक्स यहाँ से पढ़ रहे हो बच्चों तो नाम तो याद रखोगे, <laughs> नाम के अंदर ही ट्रिक है। तो इसको अरेंज करके लिखिए ए एन ई एल, यानी कि what is the total charge flowing through the total volume of the conductor, वो निकल गया कितना है, अनिल है, वाह हो गया। तो ये इक्वेशन नंबर हम कर देते हैं कितना, वन। सिंस टोटल चार्ज ही निकल गया तो करंट कैसे निकालेंगे, rate of flow of charge, therefore current equal to, अच्छा टाइम निकाल लेते हैं बच्चों, क्या निकाल लेते हैं, टाइम। तो टोटल डिस्टेंस एल है, कोई भी इलेक्ट्रॉन यहां से लेकर के यहां तक किस स्पीड से पार करे इतना, तो देयरफॉर टाइम क्या हो जाएगा, डिस्टेंस डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा, स्पीड। तो equation number two, therefore current flowing हम लोग लिखेंगे कैसे, charge flowing per second. Total charge आया है ए एन ई एल अनिल, और डिवाइडेड बाय टाइम कितना है, तो यह है डिस्टेंस बटे स्पीड, ठीक है। तो एल एल देखो चला गया, वी डी किधर चला जाएगा ऊपर, यानी जो अनिल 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 पढ़ रहे हैं ना, अनिल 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 पढ़ रहे हैं, एल हटाओ और वी डी लगाओ, कितना अच्छा बात है, एल कट गया वी डी लगाओ। तो भैया करंट का मेरे लिए एक फॉर्मूला आ गया, ए एन ई क्या हो जाएगा, V D V D V D V D, A N E V D V D V D V D, ये हो गया। याद करने का जो तरीका है बच्चों वो देखते जरा, ट्रिक टू लर्न। जैसे ही बोलेगा करंट और ये, तो कैसे याद करोगे तुरंत पता है, करंट बराबर क्या, rate of flow of charge. Q क्या होता है भैया, अनिल, क्या होता है, मेरा नाम है अनिल अनिल अनिल, तो ये हो गया अनिल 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 अनिल। टाइम है डिस्टेंस बटे स्पीड, डिस्टेंस बटे स्पीड करते हैं तो भैया ये उड़ जाता है, तो ये आ जाता है अनिल ही लिखो, एल हटा के वी डी लगाओ, कितना अच्छा बात है, एल हटा के वी डी लगाओ, एल हटा के वी डी लगाओ, रिप्लेस एल replace L write V D, तो ये हो जाता है करंट का फॉर्मूला। तो देखो A N E L, A N E L, L हटाओ वी डी लगाओ, जो पूछा था ना करंट और Drift Velocity का, था Drift Velocity लगा दो, कितना अच्छा बात है। दूसरा ट्रिक हो सकता है याद करने के लिए, एक और तरीका है, वो है देखो क्या, ये जो वी देख रहे हो तो इसको भी अरेंज करके आप लिख सकते हो। देखो वी ई एन ए उल्टा करके अगर लिखोगे, उल्टा करके उधर से लिखोगे तो ये हो जाएगा वी वी ई एन ए, यानी कि ये आ रहा है बच्चों क्या, वीना, क्या आ रहा है, वीना। तो बस यहाँ पर Drift Velocity, लेकिन कोई बात नहीं, हम याद कर सकते हैं, याद तो कर ही सकते हैं, ठीक है। तो करंट जैसे बोलेगा तो वीना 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 वीना, तो आपको जो याद रह सके आप याद कर लो। ये वाला याद करने से फायदा ये होता है ना कि डेरिवेशन भी हमको याद हो जाता है कि क्या है, एल हटाओ वीडी लगाओ। <clears throat> बढ़िया से समझ में आया। चलिए बच्चों सवाल देखते हैं जरा, देखो क्या है। 1.5 ampere of current flows in a copper wire of cross section इतना, क्या क्या दे के रखा है, देखो करंट दे के रखा है 1.5 एम्पियर, क्रॉस सेक्शनल एरिया कितना है भाई 5 मिलीमीटर का स्क्वायर, ठीक। इफ द इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, अच्छा ये जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो बोल रहे थे ना एन एन एन, छोटा एन जो है ये क्या है, it is number of electrons per unit volume, number of electrons per unit, per unit volume, per unit volume. तो इसको लिखते कैसे पता है, टोटल कितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है पर यूनिट वॉल्यूम ये होता है, जिसको कि हम लोग बोलते हैं पता है क्या, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। तो एक तो पूरा डिटेलिंग इसका क्या है वो समझ में आ रहा है, कितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है पर यूनिट वॉल्यूम, और भाई एक नॉर्मल में क्या बोलते हैं इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। देखो पर यूनिट वॉल्यूम है, मास पर यूनिट वॉल्यूम को mass density, number per unit volume को नंबर डेंसिटी, तो number electron density, electron density सब चलता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देखो बोलेगा जैसे ही, तो एन बराबर क्या है भाई, तो nine into ten to the power कितना दे के रखा है ट्वेंटी एट पर मीटर क्यूब। तो इस जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है ना बच्चों, इसका एसआई यूनिट पता है क्या होता है, SI unit, since it is a number तो उसका तो कुछ होगा नहीं, तो ये होता है पर मीटर क्यूब, कितना होता है वन बटे क्या है मीटर क्यूब, ऐसे दे के रखेगा पर मीटर क्यूब। तो ये हो गया। एन पूछता है कि Drift Velocity क्या होगा, तो जब भी कभी करंट और Drift Velocity हो तो कैसे सिखाएं, करंट क्या होता है A N E L, Anil Anil Anil, L हटा के वीडी लगाओ, बस हो गया भैया। वीडी बराबर क्या हो जाएगा, I divided by A N E, I divided by A N E. तो ये देखो करंट कितना है 1.5, करंट कितना है 1.5 डिवाइडेड बाय एरिया 5 मिलीमीटर स्क्वायर है बच्चों, तो ये हो जाएगा 5, देखो मिलीमीटर का होल स्क्वायर, एक मिलीमीटर कितना होता है ten to power minus three metre, तो उसका होल स्क्वायर है तो इतना हो गया ten to power minus six I into N ए एन हम लोग लिखे ना, अच्छा सॉरी अभी एरिया ही लिखा है, ठीक है। एन, एन कितना दे के रखा है, nine into ten to the power twenty eight divided by एक और है पैरामीटर ई, ये है इलेक्ट्रॉनिक चार्ज, वो होता है कितना one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, ठीक। तो बस सारे वैल्यूज उठा करके रख दिए, बस काट छाट किए, देखो चार ऑप्शन दे के रखा है, मिलीमीटर मिलीमीटर पर सेकंड में ऐसे कितना Drift velocity निकालना है, ठीक है। बस काट छाट करते देखो कुछ उड़ाए, हाँ ये गया ये गया, तो ये हो जाएगा कितना, देखो पाँच तिया पंद्रह, तीन हो गया, ये हो गया बच्चों तीन तिया नौ, यानी नीचे तीन है, ये है सोलह, तो ये हो जाएगा देखो कितना सोलह तिया अड़तालीस, तो ये फोर्टी एट इधर हो गया, रहने दीजिए। और यहाँ नीचे टेन टू दी पावर कितना है भैया माइनस सिक्स, तीन दूनी छः, ये कितना है देखो प्लस ट्वेंटी एट, एक के साथ लिख दिए, ये कितना है माइनस नाइनटीन, सब लिख दिए दन दन दन। ये देखो कितना आ जाएगा अट्ठाईस माइनस ये है नौ छः पंद्रह, यानी कि पच्चीस। आंसर कितने वाल कितना आने वाला है तीन, कितना आएगा बच्चों तीन, यानी इसको आप कैसे लिखोगे तो वन बटे forty eight into ten to the power क्या आ जाएगा थ्री। देखो कैलकुलेशन ट्रिक भी सीखने का जरूरत है, ऑप्शन देखते हो कैसे दे के रखा है, देखो इतना। अब जब भी कभी 48 आएगा तो क्या करो, वन बटे फोर्टी एट हम लोग डिवीजन के रूप में लग जाएंगे, है ना, डिवाइड करना चालू करेंगे, नहीं दिमाग लगाना है <laughs> दिमाग लगाना है। देखो क्या, कभी भी 48 हो तो हम साइंटिफिक नोटेशन में करेंगे तो 4.8 हो जाएगा साइंटिफिक नोटेशन में, ठीक। उसके लिए करना क्या पड़ेगा बटे टेन, तब 4.8 को मैं क्या लिखूंगा बच्चों 5, क्योंकि जो सही लगता है वही लिखो <laughs> ठीक है, जो सही लगता है वही लिखो। तो भाई ये 48 है तो एक काम करो बटे टेन यहाँ कर दो तो इंटू टेन यहाँ कर देते हैं, ये मेरे लिए बन गया देखो कितना 4.8, जो कि हो गया कितना 5। तो ये वन बटे देखो क्या है 4.8, देखिए सीखते चलिए सब कुछ, ये हो गया ten to power four, one बटे फोर पॉइंट एट ये मेरे लिए बन गया वन बटे फाइव, वन बटे फाइव इंटू कितना है टेन टू पावर माइनस फोर, ठीक है। मतलब आप लोग को सिखा रहा हूँ, देखो कैलकुलेट करने का तो पता है कुछ कुछ, हाँ लिख करके ठीक है टिक कर दिया आदमी, लेकिन आप सीखो कि करते कैसे हैं। वन बटे फाइव कितना हो गया जीरो पॉइंट टू, ऊपर चला गया था ten to the power minus four. Scientific notation ये आगे घसकेगा। अच्छा हमको क्या चीज में आंसर दे के रखा है, देखो मेरा आंसर आ गया मीटर पर सेकंड, ये Drift velocity, लेकिन मिलीमीटर पर सेकंड, मिलीमीटर के लिए यहाँ कितना आना चाहिए ten to power minus three, ten to the power minus three तक कैसे लिखोगे, इतना इंटू देखो ये है ten to power minus three into ten to power minus one कर दो, ताकि भैया ये जो टेन टू पावर माइनस थ्री है ये मिलीमीटर बन जाएगा, है ना। तो ये इतना आ रहा है, तो देखो क्या है जीरो पॉइंट टू, अब बटे क्या है बच्चों ये टेन टू पावर माइनस वन इधर आ गया into ten to the power minus three metre per second, <clears throat> this becomes millimetre, इसको क्या बन जाएगा zero point zero two, zero point zero two, ये बन गया मिलीमीटर पर सेकेंड। यह है क्या ड्रिफ्ट स्पीड, तो zero point zero two millimetre per second. तो कैलकुलेशन भी ना सब सीखते जाइए आगे, धीरे धीरे जब देखोगे ना कैलकुलेट करोगे तो सब बड़ी जो है ना क्लिक करेगा खटा खटा। 4.8 है तो मैं क्या करूं, मतलब 48 है तो मैं क्या करूं 5 लिख दूं, 50 लिख दूं, 47, 48, 49 सब रहे, 51, 52, 53 सब कुछ भी रहे तो उसको 50 लिख दिया करो धड़ाक से, अपने आप आंसर सही आता है 0.02।
क्या है भाई, 0.02 कहाँ गया, 0.02 मिलीमीटर पर सेकेंड, ठीक। तो यहाँ पर बच्चों ये लेक्चर खत्म करते हैं, मिलेंगे अगले लेक्चर में, शुरू करेंगे हम लोग फिर क्या है ओम्स लॉ और बहुत सारे पैरामीटर्स देखेंगे, ठीक है। तो उम्मीद है सारे कुछ याद भी हो गया, बढ़िया से अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। Thank you.